नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
M I ten T.
पर ईयरफोन Problem Solved कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ईयरफोन का जब भी आपको प्रॉब्लम होते हैं तो दोस्तों उस वक्त आपका जो हेडफोन है, ठीक है, कई बार उसी में प्रॉब्लम निकल के सामने आते हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या-क्या होगा, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन सा प्रोसेस आपको कर लेना है जिससे आपको कन्फर्म हो जाएगा कि प्रॉब्लम आपके डिवाइस पे है, ठीक है, जिसके वजह से आपका जो हेडफोन है वो काम नहीं कर रहा है, या तो फिर आपके जो हेडफोन है उसी में प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है, आपके जो ईयरफोन है उसी में प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो उसके वजह से आपका जो ईयरफोन है वो काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तो ये सब प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपका जो डिवाइस है उसमें भी ईयरफोन जो है काम नहीं कर रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और समझिएगा यहाँ पर आपको क्या-क्या सॉल्यूशन करना है, क्या-क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना है, ठीक है, तब जाके दोस्तों आपको समझ में आएगा कि कैसे जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करना है और प्रॉब्लम किस-किस वजह से हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि आपके जो डिवाइस है, ठीक है, उसमें आपका जो साउंड एंड वाइब्रेशन है उसमें जाके एक बार हेडफोन सेटिंग्स को चेक कर लीजिए। तो अगर दोस्तों यहाँ पर आपका जो हेडफोन सेटिंग्स है <clears throat> वो यहाँ पर सही से आपने सेट नहीं किया हुआ है तो दोस्तों आप हेडफोन सेटिंग को एक बार सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। आप हेडफोन टाइप को एक बार स्विच करके देखिए, जनरल पे आप स्विच करके देखिए, या तो फिर आप ठीक है, यहाँ पर आप किस तरह का हेडफोन यूज़ करें आप उसी को सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। जनरल भी हो सकते हैं, जनरल इन ईयर भी हो सकते हैं, तो जो भी है आप उसको सेलेक्ट कर ले। और उसके बाद दोस्तों आपका जो ये बटन है ऑटो इनेबल होना चाहिए, असाइन बटन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद हेडफोन रिमोट कंट्रोल यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो सेटिंग दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, आपका हेडफोन टाइप आप सेलेक्ट करके एक बार देखिए, ठीक है। तो इससे जो है कई बार Problem Solved हो जाते हैं। तो एक बार दोस्तों आप ये ट्राई करके देखिए, ठीक है, इससे सॉल्व होता है प्रॉब्लम, ठीक है, नहीं होते Problem Solved तो दोस्तों आपको क्या करना है, हेडफोन को एक बार अनप्लग करके दोबारा से प्लग करके देखना है। तो कई बार दोस्तों इस तरीके से जो है प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका हेडफोन टूटा हुआ है तो भी हेडफोन जो है ख़राब हो चुका होगा तो हेडफोन को बदल लीजिएगा, ठीक है। तो टूटा हुआ हेडफोन यूज़ मत कीजिए इस तरह की कंडीशन पे, आपको पता नहीं चलेगा कि प्रॉब्लम किसके वजह से आ रहा है। तो हेडफोन आई मीन आपका जो ईयरफोन है उसको एक बार चेंज करके आप चेक कीजिएगा, ठीक है। तो ईयरफोन चेंज करने के बाद दोस्तों अगर आपके डिवाइस में वो सपोर्ट हो रहा है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों आपको ऐसा ईयरफोन सेलेक्ट करना है जो आपकी डिवाइस पर सपोर्ट करते हैं, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, कोई जो ईयरफोन है वो डिवाइस पे जो है यहाँ पर वो सपोर्ट नहीं होते हैं, ठीक है। सपोर्ट नहीं होने की वजह से आपको साउंड अच्छे से सुनाई नहीं देगा, तो इस तरीके का प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो आपको ईयरफोन अच्छे से सेलेक्ट करना है जो आपकी डिवाइस के लिए सही हो, आपकी डिवाइस पे काम करेगा, तो ऐसा आपको ईयरफोन सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो आप ये सब जो है एक बार चेक करके देखिए। और दोस्तों अगर हेडफोन जो है, ठीक है, आपने चेंज करके देखा फिर भी काम नहीं कर रहा है, तो आप दोस्तों यहाँ पर क्या कीजिएगा, डिवाइस सॉफ्टवेयर को एक बार अपडेट करके देखिए। कई बार दोस्तों हमारे जो सिस्टम है उसके अपडेट की वजह से प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है, डिवाइस के अंदर पे। तो अबाउट फ़ोन पर जाए, अपडेट कीजिए अपने मोबाइल सॉफ्टवेयर को, और मोबाइल सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए, Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप डिवाइस को रिस्टार्ट वगैरह भी करके चेक कर लीजिए पहले में ही। कई बार दोस्तों क्या होता है, रिस्टार्ट के बाद प्रॉब्लम वगैरह सॉल्व हो जाते हैं अपने आप, ठीक है। तो आप वो सब करके देख सकते हैं। और जितना भी मैंने आपको यहाँ पर तरीका बताया फिक्स करने का, वो सब आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देख लेना, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पर ऐसा भी कर सकते हैं कि आपका जो ईयरफोन है दूसरे मोबाइल पे प्लग करके देखिए, अगर उस दूसरे मोबाइल पे काम करे ईयरफोन और आपके फ़ोन पे ही काम नहीं कर रहा है, तो आप दूसरे ईयरफोन को भी ट्राई करके देखिए। अगर उसमें भी सेम प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आपके एयर प्लग में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। आपके डिवाइस में जो एयर प्लग होते हैं एयरफोन प्लग करने का, तो उसमें ख़राबी हो सकते हैं। तो कुछ आप जो है दोस्तों एयरबड वगैरह लेके साफ़ करके देखिए, ठीक है। तो कभी-कभी दोस्तों कचरा वगैरह चले जाते हैं हमारे जो एयर प्लग होते हैं उसमें, तो उसके वजह से प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आप साफ़ करके देख लीजिए, अगर उससे काम बन जाता है तो ठीक है, नहीं बनते काम तो दोस्तों आप टेक्नीशियन के पास चले जाइएगा, ठीक है। तो टेक्नीशियन के पास जाके दोस्तों आपको फिक्स करवाना होगा इस तरह का प्रॉब्लम को, और उसके बाद आपके ईयरफोन काम कर जाएगा। तो एक बार दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ था, मेरे जो डिवाइस है उसमें ईयरफोन और चार्जर, आई मीन चार्जिंग, ठीक है, चार्जिंग का जो प्लग है और ईयरफोन का जो प्लग है, तो दोनों एक साथ काम करना बंद हो गया था। तो बाद में पता चला कि उन दोनों का जो वायरिंग होते हैं उसमें प्रॉब्लम आ चुका था, तो उसके वजह से वो हो रहा था, ठीक है, कनेक्ट नहीं हो रहे। तो आप भी दोस्तों एक बार टेक्नीशियन के पास जाके चेक करवा लीजिए, ठीक है। पहले तो दोस्तों आप जितना हो सके उतना ट्राई करके देखिए, अगर नहीं हो रहा है Problem Solved तो टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स कीजिए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.